Hello everyone. Myself Ash Mufareh and welcome to odigitalfuture YouTube channel.
नमस्कार दोस्तों, महत्वपूर्ण संदेश। सभी को सुप्रभात। ये संदेश हमारे सभी ONPASSIVE परिवार के सदस्यों के लिए सभी को नमस्कार। अपने सभी दोस्तों को नए साल 2024 की शुभकामनाएँ देने के लिए यहाँ एक त्वरित वीडियो बनाया है, जो कि जो कुछ भी हुआ है उसमें एक अपग्रेड है। मैं 2018 में निष्क्रिय में शामिल हो गया और यह वास्तव में मुझे आकर्षित करता है। परियोजना बहुत आकर्षक है, ये कुछ नया ला रही थी। दुर्भाग्यपूर्ण डिजिटल दुनिया में ऑनलाइन दुनिया को ताजगी दे रही थी। ये सब हम जो संगीत एच ऑनलाइन जाते हैं और वित्तीय रूप से विकसित होने और आर्थिक रूप से लाभ कमाने के अवसरों की तलाश करते हैं, उन्हें ऑनलाइन अतिरिक्त आय होती है। एच हम वास्तव में एच उस प्रस्ताव से काफी प्रसन्न थे जो उस समय कंपनी सेनो एएसएम से आकाश द्वारा हमें प्रेषित किया गया था। दूर ए और लगभग चार वर्षों के दौरान कंपनी हैंगर अग्रणी संस्थापकों का एक समूह है, इसलिए वे वास्तव में ऐसे लोगों का एक समूह होंगे जो कंपनी की मदद करेंगे। वे वास्तव में इस परियोजना का लाभ उठाएँगे और वे वास्तव में होंगे। आइए कंपनी का कंकाल कहें और एह और मुझे लगता है कि ऐसा हुआ। कंपनी बहुत ही वैध अग्रदूतों के एक समूह को आकर्षित करने में कामयाब रही और जिसने ब्रांड ब्रांडिंग के मामले में और यहाँ तक कि पैसा कमाए बिना भी कंपनी के नाम का लाभ उठाया है। इसलिए बिना कुछ किए कई वर्षों तक commission, हमने H ONPASSIVE brand के लिए लड़ाई लड़ी और एक कंपनी जिसने ONPASSIVE में प्रवेश करने का वादा किया और ध्यान आकर्षित किया, उसने वादा किया कि हम उसके होंगे, हम एच आदर्श बदलाव होंगे, क्योंकि जैसा कि हम सभी इस ऑनलाइन दुनिया में जानते हैं कई कंपनियाँ हैं और वे कुछ परियोजनाएँ शुरू करते हैं जहाँ उद्देश्य केवल एच होता है। लोगों का एक प्रतिबंधित समूह इन पिरामिडों के शीर्ष पर होता है, इन परियोजनाओं से लाभ होता है, ये व्यवसाय होते हैं और यही वह जगह है जहाँ ये जाता है। यह इस स्थिति को उलटने का वादा करता है और गैर निष्क्रिय में प्रवेश करने वाले लोगों का भारी बहुमत सत्तानवे अट्ठानवे प्रतिशत है, चाहे संख्या कुछ भी हो, लेकिन भारी बहुमत इसलिए हार नहीं रहा है, बल्कि उस परियोजना से लाभ प्राप्त कर रहा है जिसे कंपनी ने एक सेट बनाया या डिजिटल उत्पादों का एक सेट बनाने का वादा किया और वो एच द्वारा वांछित था। संपूर्ण इंटरनेट समुदाय एच और वो एच इन डिजिटल उत्पादों का उपयोग हमारी आय का स्रोत बनाने के लिए करेगा, इसलिए एच संभावित ग्राहकों को आकर्षित करेगा, इन उत्पादों की बिक्री से commission उत्पन्न करेगा। यही कारण है कि उस समय मुझे वास्तव में इसमें शामिल होने में दिलचस्पी थी यह परियोजना, क्योंकि इसने वादा किया था कि मैं इस तथ्य के साथ पैसा नहीं कमाऊँगा कि अन्य परिवारों के किसी अन्य व्यक्ति ने अपना पैसा खो दिया है। इसलिए सामान्य रूप से क्या होता है कि जो लोग इन परियोजनाओं में प्रवेश करते हैं उनके पास बहुत सारी परियोजनाएँ, ऑनलाइन परियोजनाएँ होती हैं। क्या ये और एच है क्योंकि जो लोग इन परियोजनाओं में वास्तविक पैसा कमाते हैं वे पैसा कमाते हैं क्योंकि अन्य लोग पैसा खो देते हैं और पैसे पर जो वादा किया गया था वो ये था कि यह वास्तव में इस चक्र को उलट देगा, यह इस स्थिति को उलट देगा जिसमें प्रवेश करने वाले लोगों का भारी बहुमत परियोजना जहाँ पासिव उत्पादों की बिक्री से मुनाफा कमाएगा।
इसलिए वे ऐसे उत्पाद होंगे जिन्हें कंपनी विपणन अभियानों के माध्यम से सार्वभौमिक रूप से प्रसारित करेगी और इससे बिक्री को बढ़ावा मिलेगा और उन सभी अग्रदूतों को लाभ होगा जो ई एच हमदादा के संस्थापक थे, एक गुजर गया। इसीलिए यह मेरे लिए बहुत रोमांचक था। जिस परियोजना में मैं शामिल हुआ वह वास्तव में ताज़ी हवा का झोंका था। मैं प्रभु में स्वर्ग में विश्वास करता था और इसी कारण से मैं वास्तव में साढ़े पाँच साल तक पासिम में रहा और मैं अभी भी आज विश्वास करें कि चीजें वास्तव में विकसित होंगी और कंपनी तकनीकी दुनिया में, डिजिटल दुनिया में ताजी हवा का झोंका लाएगी, पूरे ऑनलाइन समुदाय द्वारा वांछित उत्पादों का निर्माण करेगी और यह वास्तव में दुनिया भर में विपणन अभियानों के माध्यम से जल्द ही बिक्री को बढ़ावा देगी। यह एच मुझे निष्क्रिय नहीं बल्कि विश्वास बनाए रखने के लिए प्रेरित करता है क्योंकि इसमें मुझे ईमानदारी से कोई दिलचस्पी नहीं है। भारी बहुमत मुझे लगभग हर दिन परियोजनाओं के लिए और हर दिन परियोजनाओं के लिए आमंत्रित किया जाता है और विशेष रूप से वर्ष के इस समय में क्रिसमस परियोजना प्रस्तावों में प्रचुर मात्रा में है जिसमें एच शामिल है। वे कहते हैं कि लोगों को अन्य लोगों को आमंत्रित करने की आवश्यकता नहीं है, उन्हें कुछ भी भुगतान करने की आवश्यकता नहीं है। यह असंभव है दोस्तों, हमें सभी परियोजनाओं का विश्लेषण करना होगा। ठीक है, हमें ये जानना होगा कि पैसा कहाँ से आता है, कैसे और ओह, ये कंपनियां लाभदायक है और वे पैसा पैदा करते हैं, न कि इसके साथ नए लोगों का प्रवेश, लेकिन उन उत्पादों के साथ जो वास्तव में पूरे ऑनलाइन समुदाय द्वारा वांछित है और इनमें से अधिकांश परियोजनाएं उन लोगों के लिए लाभ उत्पन्न करती हैं जो नए लोगों के प्रवेश के साथ उनमें प्रवेश करते हैं और यह हमेशा उन लोगों की संख्या पर निर्भर करता है जो प्रवेश की अवधि में प्रवेश करेंगे। परियोजना, इसलिए यदि बहुत से लोग इन परियोजनाओं में प्रवेश करते हैं तो प्रारंभिक चरण में वे बहुत पैसा कमाते हैं, लेकिन जैसे ही वे शुरू करते हैं वे इस पिरामिड को खिलाना बंद कर देते हैं। मान लीजिए, यही कारण है कि मेरे दोस्तों, मैं एच ये बहुत है कठिन, मैं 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 उन लोगों का विश्वास आकर्षित करने नहीं जा रहा हूं जिन्होंने मुझ पर भरोसा किया, निष्क्रिय नहीं, मैं उन्हें अन्य परियोजनाओं के लिए आमंत्रित नहीं करने जा रहा हूं, यही क्योंकि मैंने ईमानदारी से नहीं किया है। मैं ईमानदारी से बताऊं, जिस समय मुझे ONPASSIVE में आमंत्रित किया गया था, मैं पहले से ही इस प्रकार के ऑनलाइन ऑफर से तंग आ चुका था। इस प्रकार की परियोजनाओं में मुझे उस योजना में शामिल होने में कोई खुशी महसूस नहीं होती जहां मैं जा रहा हूं अन्य लोगों को खोने के लिए पैसा कमाएं। जब मैं जो पैसा कमाने जा रहा हूं वो वह पैसा है जिसे मैं खोने जा रहा हूं। इसलिए मैं उन लोगों को आकर्षित नहीं करने जा रहा हूं जिन्होंने अब मुझ पर भरोसा किया है। उदाहरण के लिए, मैं निष्क्रिय नहीं, उन परियोजनाओं में प्रवेश करना जिनके दिन अब गिनती के रह गए हैं, लगभग अपनी शुरुआत में, क्योंकि वे बहुत लंबे समय तक नहीं चलेंगे। इसलिए जो कुछ भी है, मैं इन स्थितियों से प्रतिदिन बमबारी करता हूं। मुझे आशा है, मैं विश्वास करना जारी रखता हूं। मैं जारी रखता हूं विश्वास करना चाहते हैं कि ONPASSIVE वास्तव में वह पूरा करेगा जो उसने वर्षों से वादा किया है और यह वास्तव में एक परियोजना होगी जो ऑनलाइन दुनिया में अब तक मौजूद हर चीज में कुछ नया लाएगी।
ठीक है, यह क्या लाएगा? उत्पाद जो लाएँगे दुनिया भर के लोगों द्वारा कंपनी की इच्छा की जानी चाहिए। यही वह है जिसके संबंध में मैं निष्क्रिय रूप से विश्वास करना चाहता हूँ। यही कारण है कि मेरे दोस्तों, मैं अब इस संदेश में चाहता हूँ कि मैं यहाँ नए साल की शुभकामनाएँ दे रहा हूँ। ओम, मैं इस बात पर जोर देना चाहता हूँ कि मुझे इसे सुदृढ़ करना चाहिए। मैं उन लोगों के साथ विश्वासघात नहीं करूँगा जिन्होंने इस परियोजना में प्रवेश करते समय मुझ पर भरोसा किया था। ये बहुत कम संभावना है कि निकट भविष्य में एक ऐसी कंपनी बनेगी जो वास्तव में वैध उत्पाद बनाती है जो पूरी दुनिया द्वारा वांछित है, जो लोगों के इनपुट से नहीं बल्कि लोगों के इनपुट से कमीशन उत्पन्न करती है। ऐसे उत्पाद जो वास्तव में उन लोगों के लिए एक अतिरिक्त मूल्य है जो वास्तव में वे चाहते हैं। ये उत्पाद जो एक भुगतान प्रणाली बनाते हैं जो नए लोगों के प्रवेश पर आधारित नहीं है बल्कि उन लोगों पर आधारित है जो वास्तव में कमीशन उत्पन्न करेंगे। वे वे लोग हैं जो अधिक रुचि रखते हैं पैसे कमाने की तुलना में उत्पाद में। तो यह वास्तव में यही था जिस बात ने मुझे इसमें शामिल होने के लिए प्रेरित किया, वो ये तथ्य था कि कंपनी लोगों के प्रवेश से लाभ का वादा नहीं करती है बल्कि ऐसे उत्पाद बनाने का वादा करती है जिन्हें भारी संख्या में लोग खरीदेंगे। ये उत्पाद स्वयं उत्पादों के लिए होंगे, न कि पैसा कमाने के लिए। यही वो बात थी जिसने मुझे निष्क्रिय आईएसओ में शामिल होने के लिए प्रेरित किया। यही वो बात है जिसने मुझे इस परियोजना में शामिल होने के लिए प्रेरित किया और यही वो है जिस पर मैं विश्वास करना जारी रखता हूँ। मैं यह विश्वास करना चाहता हूं कि कंपनी वास्तव में 2024 में चली जाएगी। जो लोग इस परियोजना का नेतृत्व कर रहे हैं और चीजें वास्तव में 2024 में आगे बढ़ेंगी, ठीक है, भले ही आज हम उम्मीद कर रहे हैं कि बहुत कुछ पहले ही हो चुका है, लेकिन इन विशाल परियोजनाओं में कभी-कभी समय वास्तव में सबसे अच्छा नहीं होता है। बात बैरोमीटर है, ये वास्तव में चीजों के सही ढंग से घटित होने के बारे में है और वे हमेशा घटित होती हैं। एक परियोजना में प्रवेश करने की निश्चित स्थिति जो केवल व्यक्तिगत लाभ के लिए है, मैं इस निष्क्रिय परियोजना में हूं जिस पर मैं वास्तव में विश्वास करता हूं और विश्वास करना चाहता हूं कि चीजें वास्तव में घटित होंगी। अगले कुछ हफ्तों में मैं उन लोगों के साथ हूं जो निष्क्रिय हैं। मुझे सच में विश्वास है कि नहीं, मैंने महान वीडियो या महान टिप्पणियां नहीं बनाई हैं क्योंकि मुझे लगता है कि मैं नहीं कर सकता। मेरे पास यह नहीं है, अटकलें लगाना मेरा कर्तव्य नहीं है कंपनी में इस समय क्या चल रहा है इसके बारे में, क्योंकि मेरे पास सारी जानकारी नहीं है और वह जानकारी नहीं होने के कारण मैं उसे आगे नहीं बढ़ा सकता और वह जानकारी नहीं होने के कारण शांत रहना और अधिक जानकारी प्राप्त होने तक प्रतीक्षा करना सबसे अच्छा है। इसे हर किसी तक पहुंचाने के लिए ओम सावधानी बरतते हुए अटकलें न लगाएं, क्योंकि मुझे लगता है कि बहुत सारी अटकलें हैं, बहुत सी चीजें हैं जो कही जाती हैं और फिर नहीं, वे वास्तविकता के अनुरूप नहीं हैं। इसलिए मुझे सीखने से डर लगता है। अतीत में मेरे साथ भी ऐसा हुआ है कि मैं इस रास्ते पर चला गया और मैं दोबारा ऐसा नहीं करने जा रहा हूं। मैं केवल जानकारी प्रसारित करने जा रहा हूं जब यह वास्तव में वास्तविक समय में होता है और जब ऐसा होता है तो ये कंपनी द्वारा ही प्रसारित किया जाता है और कंपनी के प्रमुख सर ASMF द्वारा मुझे सोशल मीडिया स्थितियों और अक्सर ऐसी सूचनाओं पर भरोसा न करें जो अटकलें हैं, ठीक है। इसलिए यह वो संदेश था जो मैं आपके लिए ये स्पष्ट करने के लिए छोड़ना चाहता था कि मैं निष्क्रिय में विश्वास नहीं करता हूं और मैं ऐसा नहीं करूंगा इस परियोजना में मुझ पर भरोसा करने वाले लोगों को आकर्षित करने के लिए या किसी भी तरह से निष्क्रिय का लाभ उठाएं। हम जब भी वास्तव में वैध जानकारी होगी तो मैं अनुवाद के लिए पुर्तगाली में जानकारी लाना जारी रखूंगा और मैं एक बार फिर सभी को अच्छे वर्ष की शुभकामनाएं देने के लिए तैयार हूं। यहाँ जो लोग मुझे सोशल नेटवर्क पर फॉलो करते हैं, मुख्य रूप से मुझे फॉलो करने वाले लोगों का भारी बहुमत मुझे फॉलो करता है क्योंकि हम ना ONPASSIVE में अग्रणी हैं और यहाँ गले मिलते हैं। मेरे वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, टिप्पणी करने के लिए धन्यवाद, साझा करने के लिए धन्यवाद, मेरा ध्यान रखने और मेरा समर्थन करने और आपके किसी भी प्रश्न का उत्तर देने के लिए हमेशा यहाँ मौजूद रहने के लिए धन्यवाद। आप पहले से ही जानते हैं, आप हमेशा सभी जानकारी के लिए मुझ पर भरोसा कर सकते हैं और हमेशा सच बता सकते हैं और इसलिए किसी भी चीज़ पर अटकलें नहीं लगा सकते हैं। ठीक है, मेरा मतलब ये है कि मैं उन लोगों की निंदा नहीं करना चाहता जो अन्य परियोजनाओं में शामिल होते हैं। यदि वे शामिल होते हैं तो ऐसा इसलिए है क्योंकि वे विश्वास करते हैं। यदि वे शामिल होते हैं तो ऐसा इसलिए है क्योंकि वे वास्तव में यही सोचते हैं कि उन्हें क्या करना चाहिए और जो लोग अन्य परियोजनाओं में शामिल होते हैं या यहाँ तक कि उनकी आलोचना करना मेरे बस की बात नहीं है। वे लोग जो मुझे अन्य परियोजनाओं के लिए आमंत्रित करते हैं, मैं उन्हें भी धन्यवाद देता हूं। ये लोग मुझे अन्य परियोजनाओं के लिए आमंत्रित करते हैं क्योंकि वे वास्तव में मुझ पर भरोसा करते हैं, लेकिन मेरा रुख वास्तव में यही रहेगा। मुझे लगता है कि यह सबसे अच्छी बात है जो मैं कर सकता हूं क्योंकि जैसा कि मैंने कहा, मैं निष्क्रिय मोड में चला गया। मैं अपने आप को नहीं बदल सकता क्योंकि यह वास्तव में है, ये है, ये ये योजना है जो मैं तब तक मानता हूं जब तक कि कोई अन्य निष्क्रिय नहीं उभरता, जब तक कि कोई अन्य निष्क्रिय नहीं उभरता और मैं एक परियोजना के समान या निष्क्रिय पर विश्वास करता हूं, लेकिन फिलहाल ऐसी कोई बात नहीं है कि मेरे पास आने वाली हर चीज का विश्लेषण न करें। ये बहुत मुश्किल है। मैं किसी को धोखा देने के लिए यहाँ नहीं रहने वाला हूँ। दोस्तों, अगर मुझे किसी चीज पर विश्वास नहीं है तो मैं यहाँ नहीं रहूंगा। सिर्फ पैसा कमाने के लिए एच अन्य लोगों को धोखा दे रहा है, ये कुछ ऐसा है जो मेरे होने के तरीके का हिस्सा नहीं है। ठीक है, मैं अब निष्क्रिय नहीं हूं। जब मैं शामिल हुआ तो मेरे पास इस प्रकार की परियोजना के लिए अब ज्यादा धैर्य नहीं था। मुझे इस पर अभी भी उन कारणों से विश्वास था। आज ही रहिए और जैसा कि मैंने कहा, मैं इसके साथ किसी अन्य प्रकार की स्थिति में नहीं पड़ने जा रहा हूं। मैं किसी की आलोचना नहीं करना चाहता। लोग जो करना चाहते हैं वो करने के लिए स्वतंत्र हैं। निमंत्रण पर इसे संबोधित करने के लिए धन्यवाद। नहीं, इससे कोई नुकसान नहीं होता है। मैं इसके खिलाफ नहीं हूं। मैं इनमें से किसी के भी खिलाफ नहीं हूं। लेकिन जैसा कि मैंने कहा, मुझे केवल निष्क्रिय परियोजनाओं में दिलचस्पी है और यह आजकल बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल है।
इस तरह की परिस्थितियां घटित होती हैं, ठीक है, आइए हम सब विश्वास करें कि यह वो जगह है जहां ये चलता रहता है और हम सभी इसके पीछे के लोगों के साथ हैं। एक पैसिव ओके दोस्तों 100% कंपनी के साथ, आपके साथ और साथ ही इसके पीछे के लोगों के साथ एक पैसिव ओके एक बड़ा आलिंगन सभी के लिए 2024 अच्छा वर्ष हो। मुझे फॉलो करने और मेरे वीडियो देखने के लिए फिर से धन्यवाद। Please subscribe, like and share this video with the ones you love. Thanks for watching our videos.